चलते हैं next question के ओपर which is question no.3 which are the following place या places Thomas Rowe was successful in establishing factories तो Thomas Rowe जो आये थे इंडिया के अंदर वो किस-किस जगा पर अपनी factory को establish करने में successful हुए क्या उन्होंने आगरा में अपनी factory बनाई, what about एहमदाबाद, भरूच, सोचे क्या answer हो का फिर डिसकस करते हैं चलिए, तो जो Thomas Rowe थे, Sir Thomas Rowe, James 1 के ambassador के तोर पर इंडिया में आये थे 1615 के पाद, तो मतलब जब Hawkins चा चुके थे, best वाला period भी, जो captain best वाला period था, वो भी almost complete हो चुका था, तब Thomas Rowe आए, यहाँ पर कुछ टाइम वो जहांगिर की कोर्ट में रुके, और यहाँ पर 1619 था, as an ambassador वो जो थे, रुके जहांगिर की कोर्ट के अंदर, दो, जो Thomas Rowe थे, he was unsuccessful in concluding a commercial treaty, किसके साथ, मुगल emperor के साथ, वो commercial treaty sign करने में असफल रहे, लेकिन, he was able to secure number of privileges, इसमें क्या क्या था, इसमें factory establish करने की permission थी, पर यह privileges कहां का ली गई, आगरा के अंदर उन्होंने permission ले ली, factory बनाने की, एमदाबाद के अंदर ले ले ली, भरू कर सकते हैं, इवन दो, commercial treaty वो अभी भी sign नहीं कर पायते, तो हमारा answer जो होगा, वो A हो जाएगा,